अध्याए पच्पन ये साया है अध्याए पच्पन अहो सब पैसे लोगो पानी के पास आओ और जिन के पास रुपया भी नँ हो तुम भी आकर मोल लो और खाओ आकर दात्मदू और तूद बिना रुपये और बिना दाम के लेलो जो भोजनवस तुन नहीं है उसके लिए त और मन लगा कर सुनो तब उत्तम वस्तुए खाने पाओगे और चिकनी चिकनी वस्तुए खाकर संतुष्ट हो जाओगे खान लगाओ और मेरे पास आओ सुनो तब तुम जीवित रहोगे और मैं तुम्हारे साथ सदा की वाचा बांधूंगा अर्थात दाउत पर की अटल करना की वाचा सुनो मैंने उसको रज रज की लोगों के लिए साक्षी और प्रधान और आज्या देने वाला ठैराया है सुन तू ऐसी जाती को जिससे तू नहीं जानता बुलाएगा और ऐसी जाती है जो तुझे नहीं जानती तेरे पास दवड़ी आएगी वे तेरे परम यहवा मिल सकता है तब तक उसकी खोज में रहो जब तक वह निकट है तब तक उसको पुकारो दुष्ट अपनी चाल चलन और अनर्थकारी अपने सोचुचार छोड़कर यहवा ही की ओर फिरे और वह उस पर दया करेगा वह हमारे परमश्वर की ओर फिरे और वह पूरी र नहीं है और नो तुम्हारी और मेरी गती एक सी है क्योंकि मेरी और तुम्हारी गती में और मेरे और तुम्हारे सोचुचारों में आकाश और पुत्वी का अंतर है जिस प्रकार से वर्शा और हिम आकाश से गिरते हैं और वहां योही लोट नहीं जाते बरन वहमी पर पढ कर उपज उपचाते हैं इसी रिते से बोने वाले को बीच और खाने वाले को रोटी मिलती है उसी प्रकार से मेरा वचन भी जो मेरे मुख से निकलता है वहां व्यर्थ ठर कर मेरे पास नल उटेगा जो मेरी इच्छा है वहां उसको पूरा करेगा और जिस काम के लिए मैंने उसको भेजा है वहां पूरा करेगा क्योंकि तुम आनंद के साथ निकलोगे और शांती के साथ पहुचाए जाओगे तुम्हारे आगे आगे पहाड़ और पहाड़िया गला खोल कर जैजिकार करेगी और मैदान के सब रुक्ष आनंद के मारे ताली बजाएंगे तब भटक टैयों की संती सनोर उगेंगे और बिच्चू पेड़ों की संती मेहंदी उगेंगे और इससे यहवा का नाम होगा और सदा का चिन अद्याय पच्पन ये शाया है अद्याय पच्पन अहो सब पैसे लोगों पानी के पास आओ और जिनके पास रुपया भी नहो तुम भी आकर मोल लो और खाओ आकर दातमदू और तूद बिना रुपय और बिना दाम के ले लो जो भोजन वस्तू नहीं है उसके लिए तुम क्यों रुपया लगाते हो और जिससे पेट नहीं भरता उसके लिए क्यों परिश्म करते हो मेरी और मन लगा कर सुनो तब उत्तम वस्तूए खाने पाओगे और चिकनी चिकनी वस्तूए खाकर संतुष्ट हो जाओगे खान लगाओ और मेरे पास आओ सुनो तब तुम जीवित रहोगे और मैं तुम्हारे साथ सदा की वाचा बांधूंगा अर्थाथ दाउत पर की अटल करोना की वाचा सुनो मैंने उसको रज्ज रज्ज की लोगों के लिए साक्षी और प्रधान और आग्या देने वाला ठहराया है सुन तू ऐसी जाती को जिससे तू नहीं जानता बुलाएगा और ऐसी जाती है जो तुझे नहीं जानती तेरे पास दवड़ी आएगी वे तेरे परमिश्वर यहोवा और इस्राइल के पवित्र के निमित यहां करेगी क्योंकि उसने तुझे शुभायमान किया है जब तक यहोवा मिल सकता है तब तक उसकी खोज में रहो जब तक वह निकट है तब तक उसको पुकारो दुष्ट अपनी चाल चलन और अनर्थकारी अपने सोचुचार छोड़कर यहोवा ही की ओर फिरे और वह उस पर दया करेगा वह हमारे परमश्वर की ओर फिरे और वह पूरी रीति से उसको ख्रमा करेगा क्योंकि यहोवा की यह वानी है कि मेरे और तुम्हारे सोचुचार एक समार नहीं है और न तुम्हारी और मेरी गती एक सी है क्योंकि मेरी और तुम्हारी गती में और मेरे और तुम्हारे